नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे और अपनी लाइफ में खुश होंगे। दोस्तों, अभी बीसीसीआई ने कुछ ही दिन पहले एक एप्लीकेशन जारी की थी, जिसमें बीसीसीआई ने लिखा था कि हमें इंडियन टीम के लिए एक Head Coach चाहिए, एक काबिल Head Coach चाहिए, और उस एप्लीकेशन को काफी लोगों ने फील करा। लेकिन बीसीसीआई क्या चाहती है कि इंडियन टीम का Head Coach कौन बने, तो बीसीसीआई तीन लोगों को अब टीम India का Head Coach बनाना चाहती है। मतलब उन तीन में से कोई भी टीम India का Head Coach बनेगा ना, तो बीसीसीआई को काफी ज्यादा खुशी होगी, क्योंकि काफी सारे लोगों ने एप्लीकेशन का फॉर्म भरा है कि मैं इंडियन टीम का Head Coach बनना चाहता हूं, कि मैं बनना चाहता हूं, लेकिन बीसीसीआई तीन लोगों में से किसी एक को Head Coach बनाना चाहती है। और वो तीन कौन है? नंबर तीन पर आते स्टेफन फ्लेमिंग। जानते होंगे आप लोग, स्टेफन फ्लेमिंग न्यूजीलैंड के एक बल्लेबाज हैं। और मैंने दो दिन पहले एक वीडियो बनाई थी, दो दिन पहले या तीन दिन पहले, आई थिंक दो दिन पहले एक वीडियो बनाई थी, जिसमें मैंने बताया था कि स्टेफन फ्लेमिंग team India के Head Coach बन सकते हैं। क्यों? क्योंकि बीसीसीआई ये चाहती है। और आपको पता होगा स्टेफन फ्लेमिंग न्यूजीलैंड के बल्लेबाज है, सीएसके के Head Coach है, 2009 से वो सीएसके के Head Coach है। इस बीच उन्होंने पांच बार सीएसके को आईपीएल ट्रॉफी भी जितवाई है। 2008 में सीएसके के लिए बल्लेबाजी भी कर चुके हैं और अगले साल Head Coach भी बन गए सीएसके के। इसके साथ ही वनडे क्रिकेट में साढ़े सात हजार कुछ रन बनाए, 111 टेस्ट मैच भी खेल चुके हैं, मतलब 100 से भी ज्यादा टेस्ट मैच खेल चुके हैं। अनुभव की कोई कमी नहीं है। और सीएसके को जो उन्होंने सफलता दिलाई है वो तो आपको बताने की जरूरत नहीं है। उसके बाद ही वो युवा खिलाड़ियों को मौका देना भी जानते हैं, इंडियन युवा खिलाड़ियों को मौका देना भी जानते हैं। ऋतुराज गायकवाड़, तुषार देशपांडे किसके अंडर में खेल रहे हैं? महेंद्र सिंह धोनी। और उसके बाद Head Coach कौन है? हमारे स्टेफन फ्लेमिंग। तो स्टेफन फ्लेमिंग भी दावेदारी में है कि वो भी बन सकते हैं इंडियन टीम के Head Coach, लेकिन नंबर तीन पर है। नंबर दो पर कौन है? मतलब स्टेफन फ्लेमिंग से भी ज्यादा चांसेस किसके हैं? तो वो है रिकी पॉन्टिंग। जानते होंगे, ऑस्ट्रेलिया को दो बार विश्व विजेता बनाया है, 50 ओवर के वर्ल्ड कप में दो बार विश्व विजेता बनाया है। एक बार बनाया 2003 में, जो कि सौरव गांगुली और रिकी पॉन्टिंग फाइनल में गए थे। मतलब एक तरफ इंडिया थी, एक तरफ ऑस्ट्रेलिया थी, सौरव गांगुली वर्सेस रिकी पॉन्टिंग, जहां पर रिकी पॉन्टिंग ने ऑस्ट्रेलिया को अपनी कप्तानी में 2003 का वर्ल्ड कप जितवाया था। फिर बात आती है 2007 की, वहां पर भी ऑस्ट्रेलिया ने ही वर्ल्ड कप जीता था। तो रिकी पॉन्टिंग भी काफी अच्छे लीडर हैं, मतलब अपनी कप्तानी में किसी टीम को दो बार विश्व विजेता बना देते हैं, इसका मतलब वो लीडर काफी अच्छे हैं। इसके साथ ही दिल्ली कैपिटल्स के भी काफी समय से Head Coach है। और अगर कोई एक्स क्रिकेटर या कोई अनुभवी क्रिकेटर किसी आईपीएल टीम का Head Coach होगा तो इंडियन खिलाड़ियों को भी जानता होगा, क्योंकि आईपीएल में चार विदेशी खिलाड़ी खेलते एक टीम में, बाकी के सात तो इंडियन प्लेयर्स खेलते हैं ना, और उसमें से भी काफी ज्यादा तो यंग प्लेयर्स खेलते हैं, युवा भारतीय खिलाड़ी, मतलब रिकी पॉन्टिंग भी जानते हैं इंडियन प्लेयर्स को, पृथ्वी शॉ को जानते हैं, ऋषभ पंत को जानते हैं, मुकेश कुमार को जानते हैं, खलील अहमद को जानते हैं, और भी काफी सारों को जानते हैं। इसका मतलब ये नहीं है जो दिल्ली कैपिटल्स में खेलते हैं उनको ही जानते हैं। ऋतुराज गायकवाड़ की वो तारीफ कर चुके हैं, रिंकू सिंह की वो तारीफ कर चुके हैं, रोहित शर्मा, हार्दिक पांड्या, इन सबको जानते हैं, बखूबी जानते हैं। रिकी पॉन्टिंग भी बनेंगे तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है। और नंबर वन पर आते हैं हमारे बेस्ट प्लेयर, मेरे फेवरेट प्लेयर, मेरे फेवरेट एक्स क्रिकेटर, बेबाक क्रिकेटर, अपनी बात बोलने से बिल्कुल नहीं चूकते, आप समझ गए होंगे, गौतम गंभीर। बीसीसीआई के दिल, दिली ख्वाहिश है, दिल से चाहती है बीसीसीआई कि टीम इंडिया के Head Coach गौतम गंभीर बन जाए। और गौतम गंभीर को लेकर भी मैंने वीडियो बनाई थी कि गौतम गंभीर भी टीम इंडिया के Head Coach बन सकते हैं। तो मैं जो जो जानकारी देता हूँ सच होती है दोस्तों, आपको पता है। अब मैंने ये बता दिया आपको, ये जानकारी यहाँ पर सच भी साबित होगी। और इन तीनों एक्स क्रिकेटर्स में से कोई एक ही आपको टीम इंडिया का Head Coach बनते हुए दिखेगा, लिख के रख लो, 110% इनमें से एक ही खिलाड़ी बनेगा टीम इंडिया का Head Coach. और गौतम गंभीर के बारे में क्या कहना, गौतम गंभीर जो सोचते हैं ना वो कोई नहीं सोच पाता। गौतम गंभीर ने 2012 और 2014 में कोलकाता को अपनी कप्तानी में आईपीएल ट्रॉफी जितवाई है ना। उसके बाद सबसे बड़ा मास्टर ट्रंप कार्ड या मास्टर कार्ड या ट्रंप कार्ड आप समझ लो, जो कि गौतम गंभीर खेल चुका है आईपीएल के इतिहास में, सुनील नारायण से ओपनिंग करवाना। कौन जानता सुनील नारायण को? कोई नहीं जानता। एज ए ओपनर तो सुनील नारायण को कोई नहीं जानता था ना, बस यही जानते थे लोग कि नब्बे दसवें नंबर पर सुनील नारायण नाम का एक बंदा जो बल्लेबाजी कर सकता है और मिस्ट्री स्पिन कर लेता है। लेकिन बल्लेबाजी को किसने खंगाला? गौतम गंभीर ने। पिछले दो साल से गौतम गंभीर लखनऊ के कोच थे, लखनऊ के मेंटोर थे सॉरी, और इसीलिए पिछले दो साल से केकेआर में सुनील नारायण खेल तो रहे थे लेकिन ओपनिंग नहीं कर रहे थे। लेकिन जैसे गौतम गंभीर आए उन्होंने ओपनिंग करवा दी सुनील नारायण से और उन्होंने काफी ज्यादा रन बना दिए। माई इलेवन सर्कल जानते हो, फैंटेसी प्लेयर्स के जो पॉइंट्स मिलते हैं ना, आजकल ये फैंटेसी टीम बनाते हैं हर कोई, वहां पर 1200 पॉइंट्स है। कितने? 1200 पॉइंट्स, और सबसे ज्यादा पॉइंट्स है, मतलब my eleven circle of the year player जो बोलते हैं, यार मेरे से इतना बोला था नहीं इंग्लिश में, हालांकि वो 1200 पॉइंट्स है और नंबर वन पर है सुनील नारायण। क्यों है? रन बनाए इसलिए नंबर वन पर है। तो अच्छा प्रदर्शन किया, बॉलिंग भी अच्छी की है। और गौतम गंभीर के आ जाने इस टीम में सबसे बड़ा फर्क क्या आया पता है?
काफी सालों बाद प्लेऑफ्स में क्वालिफाई करी है और पहली टीम बन गई थी प्लेऑफ्स में क्वालिफाई करने वाली। तो भाई गौतम गंभीर भी अच्छे हो सकते हैं और पर्सनली मैं ये चाहता हूं इन तीनों में से कोई भी बन जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन गौतम गंभीर बनेंगे तो बिल्कुल बहुत ज्यादा खुश होऊंगा, क्योंकि आपको भी पता है गौतम गंभीर किस अटैकिंग माइंडसेट के साथ खेलते हैं, किस अटैकिंग माइंडसेट के साथ वो खिलाड़ियों को खिलाते हैं, एकदम छुट्टा बेल छोड़ देते हैं एक तरीके से खिलाड़ियों को। छुट्टा बेल समझते हो ना कि बेल को छोड़ दिया और पागल होता है सांड, घूमता रहता मैदान में, वैसा ही वो खिलाड़ियों को ऐसा ही छोड़ देते हैं और वो प्रदर्शन करते हैं। मेंटोर काफी अच्छे बन सकते हैं, मेंटोर तो बन चुके हैं वो अच्छे, केकेआर के मेंटोर हैं, लखनऊ के भी मेंटोर थे, लेकिन वो Head Coach काफी अच्छे बन सकते हैं। मुझे ये मेरा ओपिनियन है, बीसीसीआई का भी यही ओपिनियन है, इसलिए सबसे ज्यादा अप्रोच या सबसे ज्यादा रिक्वेस्ट बीसीसीआई गौतम गंभीर से ही कर रही है। आपको क्या लगता है मुझे कमेंट्स में बताना। अगर आपको मेरी जानकारी अच्छी लगी है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तब तक के लिए बाबा जय हिंद, वंदे मातरम।